आप सबका Super Concept Classes में स्वागत है और आज की इस वीडियो में आप लोगों को क्लास ट्वेल्थ इतिहास के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और वायरल सब्जेक्टिव क्वेश्चन बताने वाला हूं। तो आप लोग वीडियो पर कंप्लीट बने रहें और अगर आप लोग हमारी चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए। ये जो आप लोग क्वेश्चन देख पा रहे हैं ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत बार jac Board में ये क्वेश्चन पूछा गया है। यहाँ पर देखने से तो एक ही क्वेश्चन लग रहा है लेकिन इसके अंदर और बहुत सारा क्वेश्चन होगा जिसका आंसर हमारा मात्र एक ही होने वाला है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन को देख लेते हैं और यहाँ पर इसका जो आंसर मैं आपको बताऊंगा बहुत ही सिंपल और इजी लैंग्वेज में बताऊंगा, एकदम किताबी भाषा नहीं है। आप लोग अगर एक बार वीडियो को देख लेते हैं, पढ़ लेते हैं तो आपका याद हो जाएगा, आप लोग आसानी से लिख सकते हैं। देखिए यहाँ पर जो भी होगा ना, मैं जो भी चीज़ आप लोगों को पढ़ाऊंगा लैंग्वेज एकदम सिंपल रहेगा, मतलब जिससे आप लोग हर चीज़ को अच्छे तरीके से कर पाए, कम टाइम में कर पाए और अधिक समय तक आप लोग याद रख पाए। तो देख लीजिए हमारे पास जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है, तो देखिए क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता के सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक अवस्थाओं का वर्णन करें। यानी जो हमारा हड़प्पा सभ्यता है, जो हड़प्पा संस्कृति है, उसमें सामाजिक जीवन कैसा था, आर्थिक जीवन कैसा था, धार्मिक जीवन कैसा था, ये सब चीज के बारे में हमें बताना है। तो ये क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से पूछा जा सकता है या फिर क्वेश्चन पूछने का तरीका ऐसा भी हो सकता है, हड़प्पा संस्कृति की विभिन्न विशेषताओं का विवेचन कीजिए। ऐसा पूछेगा तब भी वही आंसर, ऐसा पूछेगा तब भी वही आंसर। ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है। हड़प्पा संस्कृति के निवासियों के सामाजिक, आर्थिक व धार्मिक जीवन का वर्णन कीजिए। इस प्रकार से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। फिर देखिए क्वेश्चन पूछने का और क्या तरीका हो सकता है। आगे देखिए ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि सिंधु घाटी की नगर निर्माण योजना, कला कौशल और धार्मिक विश्वासों का वर्णन कीजिए। इस प्रकार से भी हमारा प्रश्न पूछा जा सकता है। या फिर ये जो प्रश्न है ना, ये ऐसे भी पूछा जा सकता है कि हड़प्पा संस्कृति का नगर योजना, भवन निर्माण कला, स्नानागार तथा लेखन शैली क्या योगदान है। तो किसी भी प्रकार से हमारा क्वेश्चन पूछा जाए इसका आंसर मात्र एक ही होने वाला है, जो यहाँ पर अभी मैं आपको गर्मा गर्म बताने वाला हूँ। तो चलिए सर देख लेते हैं कि इसका आंसर हमारा वाकई में क्या होगा और बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से बताऊंगा, जिससे आप लोग अगर एक बार पढ़ेंगे तो आप लोगों का याद हो जाएगा, आपको दोबारा बार बार पढ़ने का जरूरत नहीं है। तो देखिए यहाँ पर क्या है इसका उत्तर कि हड़प्पा संस्कृति की विशेषताएं। आप यहाँ पर संस्कृति की जगह पे सभ्यता भी लिख सकते हैं, सभ्यता लिखिए या फिर संस्कृति लिखिए, दोनों आपका सही हो जाएगा। तो हड़प्पा संस्कृति या फिर हड़प्पा सभ्यता की क्या क्या विशेषता है यहाँ पर हम लोग एक एक करके देखते हैं। तो देखिए सबसे पहला है हमारा सामाजिक जीवन। क्या है? सामाजिक जीवन, यानी हड़प्पा सभ्यता के लोगों का सामाजिक जीवन किस प्रकार का था, यहाँ पर एक एक करके पॉइंट बाय पॉइंट हम लोग डिस्कस करेंगे। पहला पॉइंट बहुत ही सिंपल है, अगर आप लोग यहाँ पर एक झलक देखेंगे तो आप लोगों का याद हो जाएगा। क्या है कि हड़प्पा सभ्यता के लोग शाकाहारी तथा मांसाहारी दोनों प्रकार का भोजन करते थे। यानी जो हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे, हड़प्पावासी जो थे, वे शाकाहारी भोजन भी करते थे और मांसाहारी भोजन भी करते थे। याद हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा पॉइंट देखिए, खुदाई से प्राप्त सुइयों के अवशेष से पता चलता है कि ये लोग सिले वस्त्र पहनते थे। जब हड़प्पा सभ्यता का खुदाई किया गया, यानी हड़प्पा का जब खुदाई हुआ तो वहां से सुई, ठीक है, सुइयों का अवशेष मिला, जिससे ये पता चला कि जो हड़प्पा के जो लोग थे उन लोग सिले वस्त्र, यानी उसी सुई से मतलब उस वस्त्र को सिलते थे और सिले वस्त्र पहनते थे। कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम नहीं होगा सर, एकदम ए टू जेड आपको समझ में आएगा, आपको लगेगा ही नहीं कि आप पढ़ क्या रहे हैं। बड़ी मजा आने वाला है, एक एक करके पॉइंट बाय पॉइंट यहाँ पर मैं आपको बताते चलता हूँ। तो देखिए तीसरा पॉइंट क्या है, हड़प्पा सभ्यता की स्त्रियां जूड़ा बांधती थी तथा पुरुष लंबे लंबे बाल तथा दाढ़ी मूछ रखते थे। देखिए आप लोग देखते होंगे कि स्त्री लोग जो होती है ना, क्या करती है, अपने बाल को एकदम अपने माथा में क्या करते हैं, गोल टाइप का बना लेती है, जिसको जूड़ा बोलते हैं। तो हड़प्पा सभ्यता की स्त्रियां भी वैसे ही करती थी, मतलब अपने बाल को समेट कर एक गोल टाइप का बना लेती थी, यानी कि जूड़ा बांधती थी। और जो पुरुष लोग जो थे, जैसे कि अभी तो फैशन हो ही गया है लंबा लंबा बाल रखना, दाढ़ी मूछ रखना, तो बिल्कुल हड़प्पा सभ्यता के लोग भी उसी प्रकार से करते थे। अगला पॉइंट क्या है कि इस सभ्यता के लोग आभूषणों के शौकीन थे, ठीक है, शौकीन थे लिख दीजिएगा, यहाँ पे थे छूट गया है। तो आभूषणों के शौकीन थे, मतलब तरह तरह के आभूषण पहनना पसंद करते थे। तो ये सब चीज आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए बहुत ही सिंपल तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ, बिल्कुल भी आपको टेंशन नहीं लेना है। अगला जो पॉइंट है, पॉइंट नंबर फाइव देख लीजिए क्या है कि मोहनजोदड़ो की नारियां काजल, पाउडर आदि का प्रयोग करती थी। देखिए उस टाइम भी जब हड़प्पा सभ्यता का बात हो रहा है यहाँ पर, तो हड़प्पा काल में तो जो मोहनजोदड़ो की जो स्त्रियां थी वे लोग काजल, पाउडर इत्यादि मेकअप के लिए करती है। अभी भी जैसे बहुत सारे जगह पे मतलब आप लोग देख सकते हैं, अगर आप लोग देखिएगा जब वहाँ पर अवशेष खोजा गया तो जैसे चुनहुरों से वहाँ पर लिपस्टिक का भी अवशेष मिला, तो इससे पता चलता है कि उस टाइम भी इन लोग क्या करते थे भाई, मेकअप वगैरह करते थे। जिस प्रकार से अभी लड़कियां करती है बिल्कुल उसी प्रकार से हड़प्पा सभ्यता के टाइम भी इस प्रकार का मेकअप वगैरह होता था, काजल, पाउडर, लिपस्टिक वगैरह का यूज होता था, आप लोग देख सकते हैं। तो ये हो गया हमारा फिफ्थ पॉइंट। देखिए आप लोगों को हर एक चीज़ समझ में आ जाएगा, टेंशन आप लोगों को नहीं लेना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सिक्स नंबर वाला पॉइंट देख लीजिए क्या है कि इनके आभूषण बहुमूल्य पत्थरों, हाथी दांत, हड्डी एवं शंख आदि के बनते थे। देखिए इन लोगों का जो आभूषण था ना, बहुत ही कॉस्टली पत्थर से, हाथी के दांत, हड्डी, शंख इत्यादि से बनाया जाता था। सेवेंथ पॉइंट क्या है कि मिट्टी एवं धातुओं से निर्मित तरह तरह के बर्तनों का प्रयोग करते थे। देखिए मिट्टी से बने बर्तन का भी प्रयोग करते थे इन लोग और धातु से बने बर्तन का भी इन लोग प्रयोग करते थे। फर्श पर बैठने के लिए चटाइयों के साथ साथ पलंग और चारपाई से भी परिचित थे। मतलब जो हड़प्पा के जो लोग थे वे लोग पलंग और जो चारपाई जो खटिया हम लोग बोलते हैं, तो खटिया वगैरह से इन लोग परिचित थे, जानते थे। अगला पॉइंट क्या है कि यहाँ प्राप्त नर्तकी की मूर्ति से संकेत मिलता है कि हड़प्पा के लोग गाने बजाने के भी शौकीन थे। मतलब वहाँ पर एक डांस करने वाली एक नर्तकी का मूर्ति भी मिला था, जिससे ये पता चलता है कि हड़प्पा के जो लोग थे मनोरंजन के लिए गाना बजाना, ठीक है, करते थे और गाना बजाने के शौकीन भी थे। तो ये हो गया सामाजिक जीवन। अब हम लोग बात करते हैं इसके धार्मिक जीवन के ऊपर। तो चलिए एक एक करके डिस्कस कर लिया जाए कि इसके धार्मिक जीवन में हमारा क्या क्या यहाँ पर पॉइंट है। हर एक चीज समझ में आ जाएगा, टेंशन नहीं लेना है। आंसर थोड़ा बड़ा है लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन भी है। पहला पॉइंट क्या है देखिए कि हड़प्पा सभ्यता में मंदिर प्राप्त नहीं हुआ। देखिए वहां पर हड़प्पा सभ्यता में मतलब ऐसा अवशेष नहीं मिला जिससे पता चले कि वहां पर मंदिर था, तो मंदिर का कोई अवशेष, कोई प्रमाण नहीं मिलता है। और ना ही ऐसा कोई भवन मिला जिसे कि मंदिर की संज्ञा दी जा सके। मतलब ऐसा ना तो वहां पर कोई भवन भी मिला जिसे हम लोग मंदिर कहेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अगला पॉइंट क्या है कि मोहनजोदड़ो एवं हड़प्पा के लोग मातृदेवी की पूजा करते थे। जो मातृदेवी है ना, मातृदेवी की लोग पूजा करते थे। मातृदेवी जैसे कि अभी के टाइम में जैसे हम लोग दुर्गा, माँ दुर्गा बोल सकते हैं, माँ काली, माँ चंडी, माँ गौरी, ठीक है, यही सब उस टाइम का मातृदेवी हुआ करती थी। और ये जो हड़प्पा मोहनजोदड़ो के जो लोग थे वो मातृदेवी की पूजा क्या करते थे। अगला देखिए पॉइंट क्या है कि हड़प्पावासी धरती को उर्वरता की देवी मानकर उसका पूजा करते थे। देखिए हड़प्पावासी ना धरती को उर्वरता की देवी मानते थे और उनका पूजा करते थे। आगे चलिए अगला पॉइंट क्या है, हड़प्पावासी पशुपतिनाथ का पूजा करते थे। पशुपतिनाथ का भी इन लोग पूजा करते थे। हड़प्पा सभ्यता से बहुत सारे पत्थर अथवा मिट्टी से बनी लिंग योनि की प्राप्ति हुई, जिससे पता चलता है कि हड़प्पावासी लिंग पूजा करते थे। जिससे अभी के टाइम में जैसे शिवलिंग का पूजा होता है ना, उसी प्रकार से हड़प्पा के लोग भी लिंग पूजा करते थे। अगला पॉइंट क्या है कि ये लोग वृक्ष की पूजा करते थे और वृक्ष के रूप में पीपल, जो पीपल है, है ना सर, पीपल, तो पीपल का इन लोग पूजा क्या करते थे और अभी के टाइम में भी पीपल का पूजा होता है। अगला पॉइंट देखिए, ये ये तो हो गया, ठीक है, पीपल वाला हो गया। अगला पॉइंट क्या है कि कुबड़ वाला बैल को पूजते थे। जो कुबड़ वाला एक बैल था, इस बैल को भी उन लोग पूजा करते थे। नाग पूजा के संकेत मिले हैं। नाग देवता, देखिए अभी के टाइम में भी नाग देवता का पूजा होता है, तो ये लोग भी नाग देवता का पूजा करते थे। पॉइंट नंबर नाइन क्या है देखिए कि बड़ी संख्या में प्राप्त ताबीज संकेत देते हैं कि ये लोग तंत्र मंत्र में भी विश्वास करते थे। मतलब जब इसका खुदाई हुआ तो बहुत सारे ताबीज मिला, तो ताबीज से क्या पता चलता है कि इन लोग तंत्र मंत्र में भी विश्वास रखते थे। मतलब थोड़ा जिसको हम लोग अंधविश्वास बोल सकते हैं एक्चुअल में, तो भूत प्रेत ये सब, डायन वगैरह ये सब में भी इन लोग विश्वास रखा करते थे। अगला पॉइंट क्या है कि स्वास्तिक का संबंध सूर्य पूजा से हो सकता है। वहां पर स्वास्तिक मिला था और अनुमान लगाया जाता है कि जो स्वास्तिक का संबंध है वो सूर्य पूजा से हो सकता है। अगला पॉइंट क्या है कि कालीबंगान एवं लोथल से ईंटों की बनी वेदी मिली है जो अग्नि पूजा का साक्ष्य है। मतलब वहां पर हवन कुंड वगैरह मिला है, इससे पता चलता है कि इन लोग हवन वगैरह करते थे। तो ये सब चीज आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। देखिए बारहवां पॉइंट यहाँ पर क्या है आप लोग देख लीजिए, मृतक संस्कार पर निश्चित रूप से कुछ नहीं कहा जा सकता। इसलिए नहीं कहा जा सकता कहीं पर आ, मतलब लाश को दफनाया जा रहा था, कहीं पर लाश को जलाया जा रहा था, कहीं पर लाश को ऐसे ही छोड़ दिया जा रहा था, फिर उसमें पशु पक्षी वगैरह जो भी है उसको खा लेता था, जो अवशेष मिलता था उसको बाद में गाड़ दिया जाता था। तो इसीलिए यहाँ पर मतलब ये बताया नहीं जा पा रहा पूरी तरीके से कि एक्चुअली उन लोग मतलब दाह संस्कार किस प्रकार से करते थे, तो ये चीज़ मतलब क्लियर नहीं है, तो इस चीज़ को आप लोग लिखिएगा। पॉइंट नंबर थर्टीन क्या है कि खुदाई से प्राप्त ताबीजों से पता चलता है कि ये लोग अंधविश्वासी तथा भूत प्रेतों में विश्वास करते थे। ये अंधविश्वासी भी थे और भूत प्रेतों में विश्वास भी करते थे। अब आगे हमारा आ जाता है इसका आर्थिक जीवन। तो चलिए इसके आर्थिक जीवन के ऊपर एक नजर हम लोग देख लेते हैं। पहला पॉइंट है कि हड़प्पा सभ्यता के अधिकतर लोग कृषि पर निर्भर थे। देखिए हड़प्पा सभ्यता जो हड़प्पा सभ्यता के जो मैक्सिमम जो लोग थे ना, वो कृषि का काम क्या करते थे, मतलब किसान का काम करते थे। खेतों की उर्वरता के कारण यहाँ अनाज की कमी नहीं थी, मतलब उन लोगों का जो खेत था ना, उपजाऊ शक्ति इतना अच्छा था ना कि वहां पर अनाज का किसी भी प्रकार का कोई कमी था ही नहीं। आगे चलिए, हड़प्पावासी कपास की भी खेती करते थे। जो हड़प्पा के जो लोग थे वे लोग कपास की भी खेती करते थे, जिससे वे लोग अपने लिए कपड़े बनाते थे। और इससे क्या करते थे, वे लोग अपने लिए कपड़े बनाते थे। यहाँ पर अगला पॉइंट देखिए, पॉइंट नंबर थ्री क्या है, कृषि के साथ साथ हड़प्पा वासियों की अर्थव्यवस्था का आधार पशुपालन भी था। यानी कृषि तो कर ही रहा था उन लोग और साथ ही साथ पशुपालन भी करता था, जिसमें गाय पालता था, बैल, भेड़, कुत्ता, हाथी, सुअर, गधा एवं ऊंट इनके प्रमुख पालतू जानवर थे। कुत्ता शिकार के काम भी आता था। इनके अलावा बिल्ली, बंदर, खरगोश, हिरन, मुर्गा, मोर, तोता, उल्लू एवं हंस आदि के चित्र भी यहाँ प्राप्त मूर्तियों, खिलौनों एवं मोहरों पर मिले हैं। तो मतलब ये सब चीज का इन लोग क्या करते थे, पालन करते थे, यानी पशुपालन भी इन लोग करते थे। और देख लीजिए यहाँ पर आगे और, कृषि तथा पशुपालन के अतिरिक्त हड़प्पावासी शिल्प एवं उद्योग धंधे का भी काम करते थे। कृषि और पशुपालन तो करते ही थे और साथ ही साथ यहाँ पर शिल्प का काम, उद्योग धंधे, फैक्ट्री वगैरह का काम भी करते थे। इन लोग व्यापार भी क्या करते थे, इस बात को भी आप लोग यहाँ पर लिख सकते हैं। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का प्यारा सा सुंदर सा आंसर, वो भी हमारा बहुत ही सिंपल और इजी लैंग्वेज में। ऐसा लैंग्वेज आप लोगों को कहीं पर भी नहीं मिलेगा सर। और देख लीजिए यहाँ पर जैसे आप लोग एक दो चीज़ देख सकते हैं, जैसे यहाँ पर स्नानागार के बारे में है, तो मैं आपको आगे और एक क्वेश्चन बताऊंगा, ठीक है, आगे बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। तो उस टाइम मैं आप लोगों को स्नानागार के बारे में थोड़ा सा बताऊंगा। इस एक्चुअल में कंप्लीट ही रहेगा हमारा, स्नानागार के बारे में कंप्लीट ही रहेगा। तो आप लोग क्या कर सकते हैं, ये जो आप लोग आंसर लिख रहे हैं इस आंसर में थोड़ा सा आप लोग स्नानागार के बारे में भी ऐड कर सकते हैं। तो मैं आपको वहां पर जो बता दूंगा, आप लोग इस चीज को लिख दीजिएगा। देखिए कोई जरूरी नहीं है कि आप लोग यहाँ पर इतना क्वेश्चन करके जा रहे हैं। सब्जेक्टिव में क्या होगा कि आप लोग क्वेश्चन को लिंक करके लिख सकते हैं, इस क्वेश्चन को उसमें थोड़ा सा उसका कुछ पॉइंट इसमें लिख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप लोगों को लिंक करके लिखना है। तो ये चीज़ आप लोग समझ जाइएगा, मैं आपको आगे और अच्छे तरीके से बता दूंगा। तो चलिए, अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।